ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, Money9 की खास पेशकश मनी सेंट्रल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको कल ही पता चल गया होगा कि अंशुमान जी कुछ समय के लिए खबरों के विश्लेषण के लिए अब उपलब्ध नहीं होंगे और आज पहला ऐसा मनी सेंट्रल होगा 626 एपिसोड के बाद जिसमें कि अंशुमान जी नहीं जुड़ रहे हैं। लेकिन आज चूंकि रिजर्व बैंक की पॉलिसी आई है तो मनी सेंट्रल में वही आज की सबसे महत्वपूर्ण खबर है और पॉलिसी के विश्लेषण के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं जाने माने अर्थशास्त्री शरद कोहली जी। शरद जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका और आज की पॉलिसी का विश्लेषण करें उससे पहले जरा अपने दर्शकों को हम बता देते हैं कि रिजर्व बैंक ने आखिर में कहा क्या कुछ है और क्या कुछ इस पॉलिसी में निकल करके आया है।
नमस्कार। नमस्कार।
भारतीय रिजर्व बैंक ने गुरुवार को मॉनेटरी पॉलिसी की घोषणा की। एक बार फिर से पॉलिसी दरों में किसी भी तरह का बदलाव नहीं हुआ। Repo Rate को 6.5% पर स्थिर रखा गया है। बीती 9 बैठकों से RBI ने पॉलिसी की दरों में कोई भी बदलाव नहीं किया है। अंतिम बदलाव फरवरी 2023 में हुआ था। रिजर्व बैंक ने इस बार महंगाई और ग्रोथ के अनुमान में भी कोई बदलाव नहीं किया है। FY25 में ग्रोथ रेट 7.2% और महंगाई दर 4.5% रहने का अनुमान लगाया है। RBI ने कहा कि देश में सर्विस गतिविधियों में बढ़ोतरी हो रही है, निजी खपत में भी इजाफा देखने को मिल रहा है और निजी निवेश भी बढ़ा है। हालांकि RBI का कहना है वैश्विक स्तर पर बढ़े राजनीतिक घटनाक्रम और कमोडिटीज की कीमतों में हो रहे भारी उतार चढ़ाव की वजह से चुनौती बढ़ेगी। RBI ने यह भी कहा है कि टेलीकॉम कंपनियों की तरफ से मोबाइल टैरिफ में बढ़ोतरी के बाद कोर महंगाई बढ़ेगी। साथ ही RBI ने यह भी बताया कि महंगाई की वजह से कंज्यूमर कॉन्फिडेंस में कमी आई है। सर, आज की पॉलिसी को देखें, बहुत कुछ तो एक्सपेक्टेड लाइन पे था, किसी को ये उम्मीद नहीं थी कि ब्याज दरों में कोई कटौती की जाएगी, लेकिन इन्फ्लेशन कहीं ना कहीं एक बड़ा कंसर्न बना हुआ है। आप कैसे देख रहे हैं सर आज की पॉलिसी को और जो खासतौर से जो स्टेटमेंट आई है RBI गवर्नमेंट की तरफ से?
नमस्कार विपुल और सभी Money9 के फॉलोअर्स और व्यूअर्स को मेरा हार्दिक अभिनंदन। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जैसी उम्मीद थी पॉलिसी की कि Repo Rate में चेंज की, मुझे भी बिल्कुल पर्सनली स्पीकिंग बिल्कुल उम्मीद नहीं थी, उसमें कोई चेंज नहीं किया गया। इसी तरह SDF और MSF जो लोग फॉलो करते हैं, standard deposit facility, marginal standing facility, उसमें भी कोई चेंज नहीं किया गया। वो भी मतलब 6.5, 6.25, 6.75 जो पिछले बार लिमिट थी वही रखी गई, तो उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। और ये बदलाव नहीं करे जाने का कारण है कि महंगाई अभी भी हम सब जानते हैं कि Repo Rate में छेड़खानी जब भी करी जाती है जब आप महंगाई की दर आपके कंट्रोल में आ जाए, तो महंगाई अभी भी पूरी तरह से, मैं ये अगर इसको दूसरे तरीके से कहूँ तो RBI गवर्नर साहब या RBI monetary policy के जिसको कहते हैं तसल्ली बख्श नहीं है। और उन्होंने, आपने अभी मोबाइल का टैरिफ का जिक्र किया, उन्होंने दूध का भी जिक्र किया, मिल्क प्राइसेस का जिक्र किया, पर कुल मिला के उन्होंने खाने पीने की चीजों को अभी भी एक परेशानी का सबब बताया है। और पिछली मॉनेटरी पॉलिसी में भी हमने देखा था कि उन्होंने कहा था ये इन्फ्लेशन बाकी कंट्रोल में करीब करीब आ चुकी है, पर ये जो खाने पीने की चीजें हैं ये अभी भी जिद पे अड़ी हुई हैं। ऐसा लगता है कि बहुत जिद्दी है, नीचे नहीं आ रही। और हमने देखा कि मई जून में देश में बहुत गर्मी पड़ी, जिसकी वजह से खासकर सब्जियां और फल वगैरह जो आपकी थाली का एक हिस्सा होता है, ग्रोसरी का जो आपकी थाली, वो थाली अभी भी थोड़ी सी महंगी बनी हुई है। और इसके अलावा उसके बाद सोने पे सुहागा monsoon, हालांकि monsoon अच्छे monsoon देश की फसल के लिए और भारत जैसी एग्री इकोनॉमी के लिए अच्छे monsoon अच्छे हैं, पर ड्यूरिंग the monsoon क्या होता है कि आपकी क्योंकि लॉजिस्टिक्स इफेक्ट हो जाती हैं, आवाजाही जो सब्जियों की है, जरूरी सामान की है, खाने पीने की चीजों की, वो इफेक्ट होती है। तो उसकी वजह से प्लस अगर कुछ क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है तो फसल को भी नुकसान होता है। तो उसको देखते हुए खाने पीने की चीजों के मुझे लगता है सोने पे सुहागा मैं इसलिए कह रहा हूं कि पहले तो गर्मी की मार पड़ी और उसके फौरन बाद हम monsoon में आ गए, तो एक तरह से दोहरी मार खाने पीने की चीजों पे पड़ गई।
जी
तो मुझे ये मेन रीजन नजर आता है ये जो Repo Rate के साथ छेड़खानी नहीं करी गई है। पर एक तीसरा कारण भी यहाँ लोगों को पता होना चाहिए, शायद कम लोग जानते होंगे कि रिजर्व बैंक ये बात खुद भी कहता है और हमें मालूम भी है कि वो कोई अमेरिकन फेड के दुमछल्ले नहीं है, हम कोई उसको फॉलो नहीं करते हैं, हमें ये नहीं कि जो वो करे हम उसके कॉपी कैट बन जाएं, हम ये करें।
जी,
पर ये भी सच है कि अगर अमेरिकन फेड रेट्स कट करता है, जो कि उसने इशारा किया है सितंबर में रेट्स कट करने का, तो भारत को भी उसके हिसाब से थोड़ा सा अलाइन करना पड़ता है, फ्लाइट ऑफ कैपिटल को रोकने के लिए, बहुत ज्यादा इम्बैलेंस ना बन जाए।
जी,
तो ऐसा लगता है। और आज अगर स्टॉक मार्केट्स भी आप देखें बंद हुई है तो बैंक निफ्टी ने थोड़ी सी, हालांकि निफ्टी डाउन था पर बैंक निफ्टी ने राहत की सांस ली कि कम से कम रेट्स को no bad news is good news करके आज हो गया। और ये भी ऐसा लग रहा है कि हालांकि उन्होंने इशारा किया, जरूरी नहीं कि आगे 2 महीने बाद कुछ रेट कट आपको दिखाई देगा, पर अगर अमेरिकन फेड काटता है तो उससे अगली पॉलिसी में मुझे लगता है रेट कट। तो इस उम्मीद में बैंक के जो शेयर्स थे आज वो थोड़ा सा स्टेबल रहे, flattish kind of close उसने दिया है, जबकि overall stock market sentiment down था। तो मुझे लगता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो पॉलिसी है उसमें मुख्यतः जो कमेंट्री होती है वो ज्यादा ऐसी पॉलिसी जिनको मैं फ्लैट पॉलिसीज कहता हूं, जिसमें Repo Rate में कोई चेंज नहीं होता, एमएसएफ में कोई चेंज नहीं होता, एसडीएफ में कोई चेंज नहीं, तो इसको मैं फ्लैट पॉलिसी बोलता हूं।
जी,
पर इसमें अहम क्या हो जाता है, इसमें अहम हो जाता है जो उन्होंने कमेंट्री दी है। उन्होंने भारत की ग्रोथ की बात करी, 7.2 से 7-7.5% के बीच में उन्होंने रहने की बात करी।
बिल्कुल
इन्फ्लेशन, जीडीपी दो बड़े टेकअवेज इस मॉनेटरी पॉलिसी में से है। थोड़ी सी चिंता इन्फ्लेशन में है, टारगेट RBI का 4% का है, पर ये 4-4.5 के बीच में घूम रही है।
जी,
और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो जियोपॉलिटिकल सिचुएशन इस समय बहुत फ्लूइड बनी हुई है, तो अगर वहां पर वेस्ट एशिया में अगर कुछ फ्लेयर अप होता है, यहाँ से हम ईरान और इसराइल के बीच में या गाजा में जो भी वेस्ट एशिया में टेंशन है, मैं समझता हूँ भारतीय इकोनॉमी के लिए डायरेक्ट नहीं पर इनडायरेक्ट तौर से वो एक चिंता का सबब बन सकती है कि अगर वहां फ्लेयर अप होता है तो हम भी उससे बिल्कुल अछूते नहीं रहने वाले, ये बात निश्चित।
जी, चलिए, हालांकि जो 5-6 सवाल मैंने आपके लिए तैयार किए थे, आपने काफ़ी हद तक चीज़ों को अपने उत्तर में, एक ही उत्तर में समेट दिया, लेकिन आगे बढ़ते हैं सर और इसी प्रश्न पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। आपने यूएस का जिक्र किया कि अमेरिका में सितंबर में ब्याज दरें घटने का जो है स्थिति ऐसी बन रही है, खासतौर से जो अभी माहौल बनता हुआ दिखाई दिया, इस तरह की भी खबरें आने लगी कि हो सकता है इमरजेंसी बैठक करके रेट कट हो, हालांकि ऐसा नहीं हुआ। तो सितंबर में उम्मीद की जा रही है कम से कम एक रेट कट आएगा। अगर सितंबर में रेट कट आता है तो क्या इस साल भारत के अंदर दिसंबर से पहले कोई रेट कट हो सकता है? ऐसे माहौल में जब फूड इन्फ्लेशन एक बड़ा कंसर्न है, अभी हम अगले एंकर पे जब जाएंगे तो हम जरा monsoon को भी डिस्कस करेंगे, उस पर डिटेल में चर्चा करेंगे फूड इन्फ्लेशन के बारे में, लेकिन क्या उम्मीद करें या फिर आपको लगता है कि अभी हो सकता है 2025 तक का हमें इंतजार करना पड़े रेट कट के लिए?
देखिए, अमेरिका के जो फेड गवर्नर हैं जेरोम पावल साहब, उन्होंने अभी हाल में जो अमेरिका की पॉलिसी आई थी उसमें उन्होंने ये इशारा किया कि अभी तो समय नहीं है पर सितंबर में हम देख सकते हैं। उन्होंने साथ में एक राइडर भी डाल दिया क्योंकि लोग इसको थोड़ा पॉलिटिकल एंगल दे देते हैं। अमेरिका में इलेक्शंस आ रहे हैं तो भाई इलेक्शन के लिए इंडस्ट्री को खुश करने के लिए, कॉर्पोरेट्स को खुश करने के लिए शायद रेट कट किया जाए। पर यह भी एक कड़वा सच ये भी है कि आप इलेक्शन को नजरअंदाज नहीं कर सकते। शायद इसीलिए उन्होंने, हालांकि उन्होंने ये डिस्क्लेमर दिया है कि हमारा इलेक्शन से कोई लेना देना नहीं है और आपको रेट कट ये सितंबर में शायद दिख सकता है। तो अगर वहां पर रेट कट होता है, और दो शर्तें मैं लगाता हूं, अगर अमेरिका में रेट कट होता है और भारत में ये महंगाई की दर अगर अच्छे monsoon से और ज्यादा बाढ़ ना आए और ये खाने पीने की चीजों के खासकर सब्जियों की आवाजाही पे ज्यादा फर्क ना पड़े और ये कहीं ये इन्फ्लेशन अगर मेरे हिसाब से 4.25 4.5 के बीच में आ जाता है तो शायद हमें अगले जो एमपीसी की मीटिंग होगी उसमें रेट कट दिख सकता है।
जी
पर मुझे ज्यादा चांस ये उससे अगली जो होगी, यानी कि दिसंबर में जो होगी, हम सब जानते हैं 2-2 महीने बाद होती है, उसमें मुझे ज्यादा चांस नजर आता है।
बिल्कुल
क्योंकि क्या होता है, जब आप ब्याज की दरें बहुत हाई रखते हैं तो आप एक तरफ महंगाई को तो कंट्रोल करते हैं पर कहीं ना कहीं आपकी ग्रोथ भी प्रभावित होती है। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट की अभी RBI गवर्नर साहब ने जिक्र की थी, आ रहा है पर जिस रफ्तार से आना चाहिए, पैसा बाजार में महंगा होगा तो निजी निवेशक, इंडस्ट्रीज की बात कर रहा हूं मैं यहाँ शेयर मार्केट और आम निवेशक की बात नहीं कर रहा, जो इंडस्ट्रियल इन्वेस्टर्स है वो थोड़ा सा उनके दिमाग पर असर पड़ता है, उनकी कॉस्ट ऑफ बोरोइंग बढ़ती है, उसकी वजह से इन्वेस्टमेंट स्लो डाउन हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं समझ रहा हूँ जी।
तो ये दो शर्तें मुझे लगता है अगर घट सकती हैं, अगर तो अमेरिकन फेड गिराता है और भारत की अपनी इन्फ्लेशन जो है वो अगर 4.25 4.5 के बीच में आ जाती है तो शायद हम सितंबर में कम चांस है पर दिसंबर में मुझे ज्यादा चांस नजर आता है।
जो दिसंबर में उम्मीद कर सकते हैं साल के समाप्त होते होते एक रेट कट आपको देखने को मिल सकता है। इस बीच रिजर्व बैंक ने पॉलिसी तैयार करने में बेहतर monsoon को आधार माना है, लेकिन monsoon सीजन अब तक जैसा रहा है वो संतुलित नजर नहीं आ रहा है। मौसम विभाग के आंकड़े बताते हैं कि अब तक बीते monsoon सीजन यानी कि 1 जून से 7 अगस्त तक देश के 724 जिलों में से सिर्फ 270 जिलों में बरसात सामान्य हुई है। 57 जिले ऐसे हैं जहां पर अत्यधिक बरसात दर्ज की गई है और 181 जिलों में सामान्य से ज़्यादा बरसात दर्ज की गई है। इसी तरह 22 जिलों में बरसात की भारी कमी भी दर्ज की गई है, जबकि 194 जिले ऐसे हैं जहां पर सामान्य के मुकाबले कम बारिश हुई है।
सर, monsoon के आंकड़े जब हम पूरे अगर औसत निकाल के देखते हैं तो निश्चित रूप से हमें ऐसे दिखाई देते हैं कि सामान्य बारिश हो रही है या सामान्य से थोड़ी ज़्यादा बारिश हो रही है, लेकिन जब अलग अलग हिस्सों पे हम नज़र डालते हैं तो ऐसा लगता है कुछ जगहों पर तो काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई, कई ज़िले ऐसे रह गए जहां पर बारिश सामान्य से कम रही है और कई जगहों पर बारिश काफ़ी कम देखने को मिली है। कई जगहों पर बाढ़ की भी स्थिति है और कई जगह ऐसी भी हैं जहां पर कि फसल की बुआई में काफ़ी समस्या आ रही है। इन जब आंकड़ों को हम देखते हैं तो क्या हम मान के चलें कि ठीक है, ओवरऑल पिक्चर में तो दिखता है monsoon सामान्य है, लेकिन अगर बुआई के लिहाज से अगर हम देखें तो कई जगहों पर, कई ज़िलों पर ऐसी स्थिति नज़र आ रही है कि शायद सामान्य बुआई ना हो पाए। ये क्या बड़ा खतरा दिखाई दे रही है? आप इसको कैसे जज करते हैं, कैसे देख रहे हैं, या अभी आप वेट एंड वॉच करेंगे?
हाँ, मुझे लगता है कि हमें जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है विपुल दुनिया भर में, और एल नीनो इफेक्ट है, कहीं ज्यादा गर्मी हो जाती है, ज्यादा सर्दी पड़ जाती है, बारिश होती है तो बहुत बारिश हो जाती है, नहीं होती तो बिल्कुल नहीं होती। अब मुझे लगता है ये एक न्यू नॉर्मल बनता जा रहा है और इसको हमारे एग्री सेक्टर को भी स्वीकार करना पड़ेगा और अर्थव्यवस्था को भी स्वीकार करना पड़ेगा। हालांकि मैं ये साथ में जोड़ना चाहूंगा कि अभी हम आज 8 अगस्त में हैं और मुझे लगता है अभी थोड़ा सा जल्दी होगा ये कंक्लूड करना कि अभी जो जिन जिलों में कम बारिश हुई है, कम अभी पानी बरसा है, वहां पर आगे भी नहीं बरसेगा। तो बहुत अनइवन सा, बिल्कुल आपने ठीक कहा, बहुत अनइवन है जो monsoon का स्प्रेड है। कुछ जगह बहुत ज्यादा बारिश हो रही है और कुछ जगह अभी भी कहीं बारिश बिल्कुल भी नहीं पहुंची है, ऐसे भी कई जिले हैं। तो बिल्कुल ये चिंता का सबब है। ये देखना होगा कि अगस्त के एंड में कौन से वो जिले हैं विपुल जहां पर खासकर हमारी जो धान की फसल और रबी खरीफ दोनों फसलों को अगर हम साथ रख के देखें कि कौन सी वो फसलें हैं, खासकर अगर हम धान की बात करें जहां पर पानी नहीं पहुंचा है तो बारिश नहीं आई है, तो वहां पर मुझे लग रहा है थोड़ी चिंता की बात बन सकती है। पर अच्छी बात यह है कि भारत के जो फूड स्टॉक्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, तो अगर थोड़ा बहुत monsoon मान लीजिए 10-20% कम भी रहता है तो वो अच्छा तो नहीं है, हम अच्छा तो नहीं मान सकते। यहाँ पर 60 से 70% आबादी आज भी कृषि क्षेत्र पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से निर्भर है, तो ऐसे देश में monsoon कम होना अच्छी खबर तो नहीं होगी, पर हम उसको झेल जाएंगे। पर हाँ, प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू से, इन्फ्लेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये अच्छी खबर नहीं रहेगी। और जिस रेट कट की अभी आप थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे वो शायद और दूर टल जाए, इतनी जल्दी ना आए, क्योंकि वो फिर इन्फ्लेशन को हवा देगा और हमारी फूड ग्रेन्स में भी शॉर्टेज नजर आएगी। अभी हमने खाली सब्जियों की बात करी, फलों की बात करी, हमने बेसिक ग्रोसरीज की बात करी, फिर वो आपका सीधा सीधा फूड ग्रेन्स पर भी, स्टेपल फूड जिसको हम कहते हैं, उस पर भी असर दिखाई देने लग जाएगा।
जी।
तो वो मुझे लग रहा है चिंता। इसीलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर साहब ने अपनी स्पीच में, आप नोट करेंगे उनकी स्पीच बड़ी कॉशियस थी, बहुत सोच सोच के जैसे बोलते हैं कि थोड़ा सा हर चीज में उनको ऐसा लग रहा है मैं कुछ बोल दूं, कल को मौसम ऐसा हो गया, जियोपॉलिटिकली ऐसा हो गया, तो वो कहेंगे गवर्नर साहब ने कहा था।
बिल्कुल।
इसीलिए वो सोच सोच के बोल रहे थे, क्योंकि इसमें बहुत सारी वेगरीज जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं वो अभी जुड़ी हुई है। मुझे लग रहा है थोड़ा सा जल्दी होगा इस पे कोई भी नतीजा निकालना। अगस्त का एंड वो सही टाइम होगा जब हम इस पे थोड़ी सी मजबूत टिप्पणी कर सकते हैं।
बिल्कुल। इस बीच रिजर्व बैंक गवर्नर शक्तिकांत दास ने गुरुवार को पॉलिसी की घोषणा के बाद दो ऐसे बयान दिए हैं जिनको लेकर के बाजार के अंदर अब खूब चर्चा है। रिजर्व बैंक गवर्नर ने बैंकों में रखी जाने वाली बचत का निवेश के दूसरे विकल्पों में हो रहे इस्तेमाल पर कहा कि ये बैंकों के लिए बड़ी चिंता बन सकती है। रिजर्व बैंक गवर्नर ने बताया कि बैंकों में बचत का पैसा जमा नहीं होने की वजह से कर्ज की मांग को पूरा करने के लिए बैंक कई दूसरे विकल्पों से पैसा जुटा रहे हैं, जिसकी वजह से ढांचागत लिक्विडिटी संकट आ सकता है। रिजर्व बैंक गवर्नर ने बैंकों को सलाह दी कि अपने ब्रांच नेटवर्क और ग्राहकों के लिए बेहतर प्रोडक्ट लॉन्च करके परिवारों की बचत को फिर से बैंकों में पहुंचाने का प्रयास करें। रिजर्व बैंक ने बैंकिंग व्यवस्था में बढ़ते टॉप अप home loan और gold लोन पर भी चिंता जताई है। उन्होंने कहा कि बैंक इसको लेकर के रिजर्व बैंक के नियमों की अनदेखी कर रहे हैं। सर, एक बड़ा कंसर्न निकल करके आया है, जो बातचीत में निकल करके आया, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि बड़ा लोगों को जैसे जैसे फाइनेंशियल लिटरेसी बढ़ रही है, लोग बैंकों में अपना पैसा रखना नहीं चाह रहे हैं। लोग अपने पैसे को निकाल करके म्यूचुअल फंड, शेयर बाजार या बाकी जो अन्य विकल्प मौजूद हैं वहाँ पर ले जा रहे हैं और ये बैंकों के लिए अब बड़ी चिंता बन सकती है आने वाले समय में लिक्विडिटी को लेकर के। इसे आप कितना बड़ा कंसर्न मानते हुए देख रहे हैं आप?
देखिए, बैंक पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये वाकई बहुत बड़ा कंसर्न है, क्योंकि जो आप डिपॉजिट करते हैं एक तरह से बैंकों का रॉ मटेरियल है वो। तो अगर बैंकों को रॉ मटेरियल नहीं मिलेगा तो वो फिनिश प्रोडक्ट यानी कि जो लोन आगे बांटते हैं वो कहाँ से बांटेंगे, पैसा उनके पास कहाँ से आएगा, इसीलिए बैंक दूसरे विकल्प ढूंढ रहे हैं। पर अगर बैंक में हम एवरेज रिटर्न विपुल देखें तो एवरेज रिटर्न करीब नेट ऑफ टैक्स की मैं बात कर रहा हूं, हम सुपर सीनियर सिटीजन, सीनियर सिटीजन की भी निकाल लें, कुछ बैंक बहुत एग्रेसिवली करते हैं, तो वो 5-6% से ज्यादा का रिटर्न नहीं है। और लोगों को समझ आ गया है कि हम अगर म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं, आपको पता होगा म्यूचुअल फंड में एक महीने में 40,000 करोड़ रुपया, सिर्फ SIP में 21,000 करोड़ रुपया गया। तो ये बता रहा है कि लोगों को अगर पिछले 3 साल के 2-3 साल की स्टॉक मार्केट की अच्छी परफॉर्मेंस को भी मैं जिम्मेवार मानता हूं, पहला जिम्मेवार मानता हूं। दूसरा जिम्मेवार मैं रियल एस्टेट में जो पिछले 2-3-4 साल में कोविड के बाद से जो एकदम बूम आया है वो भी एक कारण है। और तीसरा एक और कारण मैं मानता हूं कि gold, जो लोग, क्योंकि gold भारत में ट्रेडिशनली एक इन्वेस्टमेंट का एवेन्यू है, gold में भी जो लगातार उछाल आ रहा है और विभिन्न कारणों से, चाहे वर्ल्ड के सेंट्रल बैंक खरीद रहे हैं, जियोपॉलिटिकल टेंशन है वगैरह वगैरह, वो ये 2-3 कारणों से लोगों को लग रहा है। अब होता क्या है कि जैसे आपने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया और आपको 15-20% के बीच में साल में रिटर्न मिला, आप अपने 4 दोस्तों के साथ बैठते हैं, अरे भैया हमने तो पैसा बैंक में रखा है, कितना यार बैंक में वही 6-7% आता है, वो भी टैक्स कट कुटा के आता है, हमने तो भैया हमें तो म्यूचुअल फंड में 15% 20% मिल रहा है। तो वो here and से ऐसा फाइनेंशियल लिटरेसी तो हो ही रही है, इस बात आपकी ठीक है। पर भारत में क्या होता है, वर्ड ऑफ माउथ बहुत स्पीड से काम करता है, बहुत इफेक्टिवली काम करता है।
जी
तो अपने सर्कल्स में, रिलेटिव्स में, फ्रेंड्स में जब लोग बताते हैं तो लोग अपना पैसा बैंकों से निकाल निकाल के म्यूचुअल फंड्स और F&O के लिए बहुत चिंता जताई गई थी। आपको पता होगा रिजर्व बैंक ने, सेबी ने, स्टॉक एक्सचेंज ने और वित्त मंत्रालय तक ने इस पे बयान दिया था। तो F&O को लेके तो मैं बात नहीं करता वो, क्योंकि वहां 85-90% लोग पैसे गंवाते हैं।
जी
पर म्यूचुअल फंड्स और स्टॉक मार्केट्स में जो इन्वेस्टर्स हैं, मुझे लगता है वो अगर बेहतर पैसा बनाएंगे तो बैंकों के लिए वाकई में ये चिंता की बात है। और बैंकों को अब करना क्या चाहिए, जो रिजर्व बैंक के गवर्नर साहब ने कहा, अपना थोड़ा सा प्रॉफिट मार्जिन। देखिए बैंक का प्रॉफिट क्या होता है, जो आप लोन जिस रेट पे लेते हैं और जिस रेट पे आप बैंक को डिपॉजिट देते हैं, उन दोनों का जो स्प्रेड होता है, बीच में और बहुत चीजें होती हैं, उनका मैं इसको लंबा ना नहीं खींचूंगा।
जी।
तो मुझे लगता है बैंकों को थोड़ा सा अपना प्रॉफिट कॉम्प्रोमाइज करना चाहिए और बैंक डिपॉजिट्स को अट्रैक्टिव बनाना चाहिए। बैंक की जो ट्रेडिशनल मार्केट है वो रिटायर्ड लोग हैं, और आपको विपुल में हैरानी की बात आपको होगी सुन के कि रिटायर्ड लोग भी अब mutual fund, gold, stock markets का दरवाजा खटखटाने लगे हैं। 15 करोड़ के आसपास हमारे डीमैट अकाउंट हो चुके हैं। तो लाजमी बात है बैंक के लिए तो चिंता की बात है, बैंक से निकल निकल के पैसा वहां जा रहा है। तो बैंक जब तक एग्रेसिवली और कॉम्पिटिटिवली लोगों का पैसा नहीं रखेंगे, मुझे लगता है बैंक को अपना डिपॉजिट रेट बढ़ाना चाहिए और ये कंजूसी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि पहले ही टैक्स कट कुटा के वो कम हो जाता है, तभी बैंक के डिपॉजिट सस्टेन रहेंगे, वरना बैंकों के लिए दिक्कत आने वाली है।
जी जी
क्रेडिट ग्रोथ बनी हुई है, होम लोन्स की बात करी, टॉपअप्स की बात करी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर साहब ने, और उन्होंने क्रेडिट ऑफटेक की भी बात करी है।
जी
तो क्रेडिट ऑफटेक तो तभी बढ़ेगा जब पीछे से सप्लाई।
जी
तो जैसा मैंने कहा बैंक के लिए डिपॉजिट रॉ मटेरियल है, बैंक की अगर फैक्ट्री माने वो रॉ मटेरियल है, फिनिश प्रोडक्ट उसका लोन है। तो बिल्कुल चिंता की बात है और बैंकों के लिए उन्होंने साफ मैसेज दे दिया है, भैया कंजूसी छोड़ो, थोड़ा पैसा डिपॉजिटर्स को दो, तभी आप डिपॉजिट्स को अट्रैक्ट कर पाएंगे।
जी ठीक, एक लाइन का उत्तर आपसे जानना चाहेंगे सर कि क्या भविष्य में हम ये उम्मीद करें कि बैंकों की लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए, जैसे अभी हमने देखा LTCG में थोड़ी सी बढ़ोतरी हुई है, क्या म्यूचुअल फंड में जो निवेश आ रहा है उसको डिस्करेज करने की तरफ से, करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से कोई पहल हो सकती है ताकि बैंकों के अंदर लिक्विडिटी मेंटेन रहे, क्रेडिट ग्रोथ भी बढ़ती रहे? क्योंकि अगर बैंकों के पास पैसा नहीं होगा तो बाकी क्रेडिट ग्रोथ को कैसे हम, वो बैंकों को कैसे, बैंक बाकी जगहों पर कैसे देंगे?
थोड़ा सा तो एक्शन लिया जा चुका है। अभी हाल में जो बजट में इक्विटी म्यूचुअल फंड्स पे 12.5%, 10 से बढ़ा के 12.5% जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स पे रेट किया गया है, मैं समझता हूँ एक छोटा सा कदम उठ चुका है। पर मुझे नहीं लगता विपुल के म्यूचुअल फंड्स की तरफ जाते हुए पैसे को, क्योंकि म्यूचुअल फंड एसोसिएशन का जो टैगलाइन है म्यूचुअल फंड सही है, तो जो चीज अगर सही है तो उसमें आप मुझे लगता है नहीं कि दखल देंगे। हालांकि म्यूचुअल फंड में रिस्क है, अगर कल को मार्केट करेक्शन में, तो मुझे लगता है बैंक की डिपॉजिट ग्रोथ तभी चढ़ेगी जब स्टॉक मार्केट करेक्शन में जाएगा। अगर स्टॉक मार्केट में रिटर्न्स कम होने लग जाएंगे या नेगेटिव रिटर्न्स होंगे तो वापस लोग बैंकों की तरफ रुख करेंगे।
जी
तो बैंक को या तो वो इंतजार करे कि मार्केट करेक्ट होगी तब डिपॉजिट आएगा, वरना बैंक को एग्रेसिवली, जैसा मैंने कहा, अपने डिपॉजिट रेट्स को मार्केट करना पड़ेगा, डिपॉजिट रेट्स को बढ़ाना पड़ेगा लोगों को अपनी तरफ खींचने के लिए।
जी शरद जी, आज की इस चर्चा में जुड़े और आज की पॉलिसी पर आपने जो विश्लेषण किया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज की इस चर्चा में जुड़ने के लिए।
शुक्रिया, thank you so much, thank you so much.
चलिए आगे बढ़ते हैं। इस बीच पॉलिसी के अलावा भी कुछ और खबरें हैं जिनको जरा हम फटाफट जान लेते हैं झटपट में।
रिलायंस इंडस्ट्रीज ने एक साल पहले की तुलना में वित्त वर्ष 2023-24 में अपने कर्मचारियों की संख्या करीब 11% कम की है। पिछले साल करीब 42,000 लोगों ने अपनी कंपनी का साथ छोड़ा है। कॉस्ट एफिशिएंसी ड्राइव और कम हायरिंग के कारण कर्मचारियों की संख्या घटी है। सबसे ज़्यादा गिरावट रिटेल सेक्टर में आई है, जहां कंपनी के कई स्टोर बंद हुए और विस्तार में भी कमी देखने को मिली है। रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन और एमडी मुकेश अंबानी ने कहा है कि पूंजीगत खर्च के पिछले दौर के बाद कंपनी ने अपने बही खाते को मजबूत किया है और अब वो वृद्धि के लिए अगले स्तर के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि कंपनी 2035 तक अपने परिचालन से शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन को लक्ष्य बना करके हरित मार्ग पर आगे बढ़ रही है। चीन के इंजीनियर्स और तकनीकी विशेषज्ञों के लिए कारोबारी वीजा को सुगम बनाने के से जुड़े पोर्टल ने काम करना शुरू कर दिया है। चीन के इन विशेषज्ञों की पीएलआई से जुड़े क्षेत्रों में जरूरत है। मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी घरेलू कंपनियों ने चीनी तकनीकी विशेषज्ञों के लिए वीजा प्राप्त करने में देरी का मामला उठाया है। इन विशेषज्ञों की श्रमिकों को प्रशिक्षण देने के अलावा कुछ मशीनों को लगाने और मरम्मत जैसे कार्यों के लिए आवश्यकता होती है। टेस्ला ने चीन में करीब 17 लाख कारों को रिकॉल किया है। इन कारों के ट्रंक लाइन में खराबी होने की आशंका है। कंपनी वापस बुलाई गई कारों में रिमोट सॉफ्टवेयर अपग्रेड करेगी ताकि ट्रंक बंद न होने पर ड्राइवर को इसके बारे में सतर्क किया जा सके। नोटिस में भी कहा गया है कि गाड़ी चलाते समय ट्रंक का ढक्कन खुल सकता है, जिससे ड्राइवर को देखने में परेशानी हो सकती है। पूंजी बाजार नियामक सेबी ने कार्वी स्टॉक ब्रोकिंग और उसके चेयरमैन सी पार्थसारथी से 15 दिन के भीतर 25 करोड़ रुपए का भुगतान करने को कहा है। ये मामला पावर ऑफ अटॉर्नी के जरिए ग्राहकों की राशि के दुरुपयोग से जुड़ा हुआ है। सेबी की तरफ से लगाए गए जुर्माने का भुगतान करने में विफल रहने के बाद ये नोटिस जारी किया गया है। सेबी ने अप्रैल 2023 में कार्वी स्टॉक ब्रोकिंग और पार्थसारथी को शेयर बाजार से 7 साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया था। साथ ही पावर ऑफ अटॉर्नी का गलत उपयोग करके ग्राहकों की राशि का दुरुपयोग करने के लिए उन पर 21 करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया था। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने बिम्स्टेक के सातों सदस्य देशों के फिर से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर बातचीत शुरू करने का सुझाव दिया है। अभी तक देशों के बीच बातचीत की गति बहुत धीमी है। गोयल ने कहा कि सदस्य देश पूर्ण मुक्त व्यापार समझौते के बजाय अधिमान्य व्यापार समझौते पर बातचीत करने के बारे में सोच सकते हैं। तो फिलहाल हमारी खास पेशकश मनी सेंट्रल में इतना ही। आप लगातार Money9 के साथ बने रहिए। मुझे फिलहाल के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।